हाय फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आप सबका फिर से एक बार हमारे डार्क सीक्रेट चैनल में। फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए बहुत ही खास रेमेडी लाई हूँ। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि कैसे आप अपने शरीर के अनचाहे बालों को दूर कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल नेचुरल तरीके से और बिना किसी साइड इफेक्ट्स के। और इस रेमेडी को फ्रेंड्स आप अपने चेहरे के ऊपर, अपने हाथ या पैरों के ऊपर, अपने प्राइवेट पार्ट के ऊपर या फिर अपने अंडर आर्म्स के ऊपर ट्राई कर सकते हैं। फ्रेंड्स अनचाहे बाल किसी को भी अच्छे नहीं लगते, चाहे वो महिला हो या फिर पुरुष। शरीर के अनचाहे बालों से हमेशा के लिए छुटकारा पाने के लिए अगर आप कुछ घरेलू चीजों का इस्तेमाल करते हैं तो आपके अनचाहे बाल बहुत ही नेचुरल तरीके से दूर हो जाएँगे। और बात अगर आपकी हेल्थ की करें तो आपकी स्किन को साफ रखना उतना ही ज्यादा जरूरी है। अनचाहे बालों को दूर करने के लिए आप अक्सर शेविंग, वैक्सिंग या फिर थ्रेडिंग जैसी चीजों का इस्तेमाल करते हैं। इससे आपके अनचाहे बाल तो दूर हो जाते हैं, लेकिन कुछ समय बाद वो फिर से लौट कर आते हैं। इसीलिए उनसे हमेशा के लिए छुटकारा पाने के लिए उनकी जड़ों को कमजोर करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आज मैं आपके साथ ऐसे ही एक होम रेमेडी शेयर करूँगी फ्रेंड्स, लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हो तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाजू के नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक क्लीन बाउल लेना है और उसमें आपको ऐड करना है एक चम्मच टूथपेस्ट। आपको यहाँ पे ध्यान रखना है फ्रेंड्स, आपको व्हाइट कलर के टूथपेस्ट का ही यूज करना है। नेक्स्ट आपको इसमें ऐड करना है दो चम्मच बेकिंग सोडा। उसके बाद आपको इसमें ऐड करना है आधे नींबू का रस। और फिर आपको इसमें गर्म पानी मिलाकर इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि ये तीनों भी चीजें इसमें अच्छी तरीके से मिल गई हैं और बबल्स आना भी रुक गए हैं। जब इसमें से बबल्स आना रुक जाए फ्रेंड्स, तब आपको एक कॉटन बॉल लेना है और इस सॉल्यूशन में इस तरीके से डिप करना है। तो आपको इसे लगाना कैसे है मैं आपको बताती हूँ फ्रेंड्स। आप जिस भी बॉडी पार्ट से अपने अनचाहे बालों को रिमूव करना चाहते हैं वहां पे आपको इसे इस तरीके से लगा लेना है। ये देखिए इस तरीके से।
आप इसे अपने चेहरे के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अपने प्राइवेट पार्ट के ऊपर। अगर आपके प्राइवेट पार्ट के बाल बड़े हैं फ्रेंड्स तो आप उन्हें कैंची की मदद से काट लीजिए, ताकि ये जो सॉल्यूशन है वो आपके स्किन के ऊपर अच्छी तरीके से लग जाए। तो इसे अपने स्किन के ऊपर अच्छी तरीके से लगा लेने के बाद फ्रेंड्स, आपको इसे 15 से 20 मिनट के लिए अपने स्किन के ऊपर ऐसे ही छोड़ना है और उसके बाद इसे ठंडे पानी से वॉश करना है। तो आपको इसका इस्तेमाल करना है फ्रेंड्स हफ़्ते में तीन बार। इसके इस्तेमाल से आपके अनचाहे बाल धीरे धीरे कड़क होकर रिमूव हो जाएँगे और बेकिंग सोडा के कारण उनकी जड़ें भी कमज़ोर हो जाएगी, जिससे वो एक दिन परमानेंटली आना बंद हो जाएँगे। तो फ्रेंड्स, आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिए, इससे कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं है और मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, कमेंट्स करना मत भूलिए। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे सीक्रेट्स मैं आपके लिए हमेशा लाती रहती हूँ जो आपसे मिस ना हो। तो फ्रेंड्स, मैं अब आपसे मिलूँगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में एक नए सीक्रेट के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपना ख्याल रखिए।